हेलो फ्रेंट्स वागत एक नई वीडियो माज हम बात करने वाले फ्रेंट फिंगर प्रिंट लोग को कैसे हटा है आज की वीडियो में यहीं सिखेंगे और फ्रेंट मैं आपको इसमें बता हूँगा फिंगर प्रिंट लोग हटाने की दो तरीके तो आपने कभी सुना नहीं होगा कभी देखा नहीं होगा आईए कैसे आपको दो तरीके मैं बताता हूं मेरे पास जो है फ्रण ओपो find x2 pro है मेरे पास जो है फ्रण तो मैं इसमें बात करने वारा हूँ अगर आपके पास कोई सभी android device है कोई सभी ओपो का device है आप उसमें भी बड़े असानी से कर सकते हैं तो आपको क्या करना होगा आपको सबसे पहले settings को आपको open कर लेना है open करने के बाद आपको इस तरह से interface देखने को मिल जाता है तो आपको यहाँ पे search settings का option देखने को मिल जाता है मैं इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि हर एक phone में settings इस तरह से होता है तो यहाँ पे आपको लिख देना है fingerprint तो आपको यहाँ पे already देखने क अगर नहीं देखने को मिलता है तो आपको लिख देने है पासवर्ड ठीक है तो अपको 100% मिल जाए क्योंकि यह मैं आपको अगर करना है मेरे को रिमूब करना है तो आपको इस पर क्लिक करने के बाद पहले तो आपको वह पासवर्ड डाल लेना है कभी कवार ऐसा होता है जो कि हमारा फिंगर प्रिंट काम नहीं करता है तो आप लोग से भी खौल सकते हैं यह benefit होता है तो आब हम कर लेते हैं कि fingerprint को remove कर लेते हैं इस पर click कर तीए मैं दूसरे के लिए delete मार देता हूं यहां पर देख सकते हैं delete fingerprint तो हैंसे यह fingerprint हट चुका है तो आप इसी तरह से आप हटा सकते हैं fingerprint को तो अफ्टरान आज की वीडियों आपने सीख लिया है फिंगर रिफ्टेंट लोग को कैसे हटाते हैं तो अफ्टरान आज की वीडियों बस इतना ही सेर, सब्सक्राइब, लाइक, बेल आइकन का वटन जब दबा दे ताकि आनल वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई टोपिक के साथ तब तक के लिए नमस्कार